Hello friends, welcome back to my channel recipe zone. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इंस्टेंट बनने वाला डोसा। बहुत ही इजी है रेसिपी और इसे हमने बनाया है बस एक कप पोहा और एक कप सूजी से। आप इस डोसे का टेक्सचर देख सकते हो, कितनी सारी इस पर जाली आ चुकी है और इसे मैं हाथों से इस तरह से कर रही हूँ फिर भी ये नहीं टूट रहा है। इतना तो ये सॉफ्ट बनकर रेडी हो चुका है, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। तो चलो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट से इस जालीदार डोसे की रेसिपी को करते हैं स्टार्ट। इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो मैंने एक लिया है बाउल, जिसमें मेजरिंग कप से नाप कर मैंने एक कप इतना डाला है साफ़ किया हुआ पोहा। ये वही पोहा है जो रेगुलर हम कांदा पोहा के लिए यूज़ करते हैं, सेम वही है। अगर आपके पास इस तरह के मेजरिंग कप नहीं है तो आप कोई भी घर में की एक कटोरी या फिर बाउल का इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें सबसे पहले तो मैंने डाल दिया है पानी और इसे अच्छे से हमें धोकर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हाथों से अच्छे से मैंने इसे धोकर लिया है और इसका जो सारा पानी है इसे भी हम ड्रेन करेंगे। सारा पानी ड्रेन करने के बाद अब इसमें मेजरिंग कप से ही नाप कर मैंने एक कप इतनी डाल दी है सूजी। ये मोटी वाली सूजी है, आप मोटी वाली या फिर बारीक वाली कोई भी सूजी का इस्तेमाल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि हमें इस बैटर को एक बार मिक्सी में चलाना है। तो सूजी डालने के बाद हाफ़ कप इतनी ली है मैंने दही। ये खट्टे वाला दही है इसलिए मैं यहाँ पे हाफ़ कप ही यूज़ कर रही हूँ। अगर आपका दही ज़्यादा खट्टा ना हो तो आप एक कप भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हो। और उसी दही के कप में मैंने थोड़ा पानी डाल कर लिया है और हाफ़ कप इतना डाल दिया है इसमें पानी और इसे एक बार अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। बैटर में मुझे पानी की ज़रूरत और लग रही है तो और हाफ़ कप इतना पानी जो है वो मैं डाल रही हूँ। आप आपके हिसाब से इसमें पानी का एडजस्टमेंट कीजिएगा। तो इसमें हाफ़ कप पानी डालने के बाद एक बार फिर से इसे अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। तो अब ये हमारा बैटर जो है वो अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इस बाउल पे हमने एक प्लेट ढककर इसे एक 10 से 15 मिनट के लिए हमें अच्छे से भिगोने के लिए छोड़ देना है। एक 10 से 15 मिनट में ये जो हमारी सूजी और पोहा है ये अच्छे से फूल कर आ चुका है, आप देख सकते हो। और ये बैटर जो वो है वो भी बहुत ही हार्ड हो चुका है। तो अब इसे मैं शामिल कर देती हूँ मिक्सी के जार में और इसमें हम ज़रूरत के हिसाब से पानी का इस्तेमाल करेंगे और इसे मिक्सी में एक बार घुमा लेते हैं और इसका एक डोसा बैटर हम प्रिपेयर करेंगे। ये देखिए इस तरह से ये जो सारा बैटर है वो मैंने अच्छे से पीस कर लिया है और आप देख सकते हो इस बैटर की कंसिस्टेंसी अभी भी ठीक है। तो इस कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए और इसमें थोड़ा मैं पानी जो है वो शामिल कर देती हूँ। पानी शामिल करने के बाद एक बार इसे अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और अब इस बैटर में हम शामिल करेंगे ज़रूरत के हिसाब से नमक और एक बार इसे भी अच्छे से कर लेते हैं मिक्स।
डोसा हमारा अच्छे से जालीदार हो और फ्लफी हो, इसके लिए यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैं इनो। मार्केट में जो इस तरह के इनो के सैशे आते हैं तो एक पूरा सैशे मैंने इसमें इस्तेमाल किया है, क्योंकि इसमें एक चम्मच ही इतना इनो रहता है। और इनो डालने के बाद इस पर थोड़ा सा इसे एक्टिवेट करने के लिए मैंने पानी डाल दिया है। आप देख सकते हो इनो अच्छे से एक्टिवेट हो चुका है और इसे कर लेते हैं अच्छे से एक बार मिक्स। और ये बैटर जो है वो हमारा एकदम से रेडी हो चुका है डोसा बनाने के लिए। तो गैस पर रख लिया है मैंने एक नॉन स्टिक तवा। तवे के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इस तरह से दो से तीन चम्मच इतना बैटर जो है मैंने डाल दिया है और इसे एक बार अच्छे से इस तरह से फैला लेते हैं। मैंने तवे पे पहले ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं लगाया है, आप चाहिए तो इसे बगैर ऑयल के भी बना सकते हो। कुछ ही देर में आप देख सकते हो इस डोसे को बहुत ही अच्छी जाली आ चुकी है। बहुत ही सॉफ्ट और उतना ही टेस्टी लगता है ये डोसा, इसे एक बार तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब लगेगा कि ऊपर से ये डोसा ड्राई हो चुका है तो इसकी साइड जो है वो हम इस तरह से पलट लेते हैं। आप देख सकते हो नीचे से भी बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है इस डोसे पर। हमने इस पर एक भी बूंद ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया है। दूसरी ओर से भी बस एक दो मिनट के लिए हम इसे अच्छे से पकने देते हैं और इसे फ्लिप कर लेते हैं। तो ये रेडी हो चुका है डोसा बनकर। इसी तरह से बाकी बचे हुए जो डोसे हैं वो भी हम बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने ऑयल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है और इसके ऊपर मैं डाल देती हूँ ये डोसा बैटर। इसे एक बार इस तरह से हम चला लेते हैं और हाई फ्लेम पे हम इस डोसे को अच्छे से पकने देते हैं। गैस की फ्लेम हाई होगी तभी इस पर अच्छे से जाली आएगी। तो ये देखिए कुछ देर बाद इस पर अच्छे से जाली आ चुकी है। अब इसे कर लेते हैं हम फ्लिप और दूसरे साइड से भी इसे कुछ देर के लिए अच्छे से पकने देते हैं। तो इस तरह से हमारा ये दूसरा डोसा भी बनकर रेडी हो चुका है और मैंने आपको जितना मेजरमेंट बताया है, इतने मेजरमेंट में आपके आठ से दस डोसे इजीली बन जाते हैं। ये बहुत ही सिंपल और easy recipe है, ना ही आपको चावल भिगाने हैं, ना उसे पीसना है, ना ही फर्मेंट करना है। ये डोसा बहुत ही इंस्टेंट बनकर रेडी होता है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये डोसे की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपके फैमिली और फ्रेंड सर्कल में इस रेसिपी को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.